एक शेयर, एक स्टॉक कुछ दिन के लिए रैली करता है, पाँच पॉइंट मिलते हैं उसके अंदर में, दूसरे दिन पचास पॉइंट मिल जाते हैं और एमेच्योर इन्वेस्टर को, नए इन्वेस्टर को ये लगता है कि वो बंदा इसको ट्रैक कर रहा है, मॉनिटर कर रहा है कुछ दिन से, ये तो रोज़ ऊपर बढ़ता है और जिस दिन वो शेयर खरीदता है उसी दिन से वो शेयर गिरने लग जाता है। हो सकता है कि जिस दिन उसने लिए उस दिन एक दो रुपया बढ़ भी जाए, लेकिन नेक्स्ट डे एक बड़ा फॉल भी आ जाता है। और ये काफ़ी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स की शिकायत रहती है कि जब मैं शेयर खरीदता हूँ उस समय ये शेयर गिर जाता है, और हो सकता है ये आपके साथ भी हुआ हो। फिर आप यूट्यूब चैनल्स देखते हैं, कई लोगों से पूछते हैं, तब आपको पता चलता है कि there is something called analysis, जहां पर आप एनालिसिस करते हो फंडामेंटली या फिर टेक्निकली। टेक्निकली एनालिसिस यानी कि चार्ट्स देखते हो एंड बहुत सारे फिगर्स देखते हो। इसके अलावा फंडामेंटल एनालिसिस यानी कि जब आप उस स्टॉक की रियल वैल्यू कैलकुलेट करने की कोशिश करते हो, जो बहुत ही मुश्किल होती है। और कुछ होता है इसका कॉम्बिनेशन यानी कि technical analysis plus fundamental analysis. और ऐसी ही स्ट्रैटेजी के बारे में आज हम लोग इस वीडियो के अंदर में बात करने वाले हैं। एंड ये स्ट्रैटेजी आपको मार्केट के अंदर में काफ़ी लंबे समय तक अच्छा पैसा बना के दे सकती है। Hello everyone, welcome to money mug, आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हूं सीए पिंकेश ठकरानी और वीडियो को आप लाइक करते हैं तो मुझे मिलता है मोटिवेशन, ताकि मैं आपके लिए इसी तरह के और वीडियोस लेकर आऊं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस स्ट्रैटेजी का नाम क्या है। स्ट्रैटेजी का नाम है कैनस्लिम स्ट्रैटेजी। ये कैनस्लिम स्ट्रैटेजी 1950 से चली आ रही है और इसे अमेरिकन पीपल काफ़ी अच्छी तरह से लगा चुके हैं और इंडियन मार्केट्स के अंदर में भी काफ़ी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स इसको लगा रहे हैं। स्ट्रैटेजी की बारीकियां समझेंगे इस वीडियो के अंदर में, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो हम आ जाते हैं गूगल पर और यहाँ पर सिंपली टाइप कर देते हैं कैनस्लिम इन्वेस्टिंग, ठीक है। तो इसको समझने की कोशिश करेंगे कैनस्लिम इन्वेस्टिंग क्या होता है। काफ़ी सारे आर्टिकल्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, इन्वेस्टोपीडिया, अलग-अलग वेबसाइट, हर ब्रोकर की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। और इवन आप देख सकते हो कि एक स्मॉल केस भी है कैनस्लिम के ऊपर में। और यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है कि ये जो कैनस्लिम है ये विलियम ओ नेल ने, विलियम ओ नेल ने जो कि अमेरिकन स्टॉक ब्रोकर थे, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था। और ये कैनस्लिम मॉडल जो है ये एक्चुअली यहाँ पर क्या होता है, जो कैनस्लिम है C A N S L I M, तो ये पूरा का पूरा कुछ ना कुछ वर्ड्स जो है, ये जो वर्ड्स है किसी ना किसी, अ, फुल फॉर्म को जो है दर्शाते हैं। तो हर एक वर्ड इसके अंदर में जो है इंपॉर्टेंट है। और यहाँ आप देख सकते हो कि C stands for the current earning या फिर एनुअल अर्निंग्स या फिर न्यू फैक्टर, इस तरह की चीज़ें इसके अंदर में लिखी गई है, ठीक है। तो हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। वैसे अगर आपने अभी तक, अ, स्मॉल केस डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वहां से आप स्मॉल केस को डाउनलोड कर सकते हैं। देन उसके बाद में कैनस्लिम वाले इस स्मॉल केस के अंदर में भी निवेश कर सकते हैं। तो इसका रिटर्न भी बहुत ही शानदार है, आप देख सकते हो पिछले पाँच साल का return is thirty percent, twenty eight point nine C A G R return हर साल जो है थर्टी परसेंट रिटर्न दे रहा है। तो बॉस बहुत ही कम ऐसे म्यूचुअल फंड्स होते हैं जो इतना बेहतरीन रिटर्न दे। तो it's really very awesome. और इसकी वोलेटिलिटी भी देखिए, वोलेटिलिटी भी मीडियम है, हाई वोलेटिलिटी नहीं है, तो इसका मतलब ये बहुत ज़्यादा बीटा स्टॉक्स नहीं है, तो इसका मतलब ये काफ़ी अच्छी तरह से मैनेज हो रहा है। तो इसको जो है एक बार ज़रूर आप विजिट कर सकते हो। मार्केट को भी इसने कंसिस्टेंटली बीट किया है एंड smallcase का ही एक पार्ट है जो कि विंडमिल कैपिटल है, वो बावन स्मॉल केसेस को जो है मेंटेन करती है और देखिए इसको भी उन्होंने मेंटेन कर रखा है। तो दोस्तों आ जाते हैं वापस गूगल सर्च पर और इन्वेस्टोपीडिया में चले जाते हैं और देखते हैं कि कैनस्लिम का एक्चुअली में क्या मीनिंग होता है। यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ कि कैनस्लिम एक प्रकार का कॉम्बिनेशन है फंडामेंटल और टेक्निकल का, और आप इसके अंदर में देखेंगे कि ये बेसिकली, बेसिकली जो है बुलिश मार्केट के अंदर में फॉलो किया जाता है। बुल strategy है फास्ट मार्केट्स के लिए। तो फास्ट मार्केट्स को मैच करना है आपको, मार्केट के साथ चलना है और तभी आप इसके अंदर में पैसा बना पाएंगे। ठीक है, अभी इसके अंदर में आपको इंपॉर्टेंट बात ये ध्यान रखनी है, this stocks can not be bought and held as much of the value has been price for the future growth, meaning any slowing in the growth trajectory और the market as a whole may result in the stock been punish. यानी कि अगर मार्केट स्लो होता है तो ऐसे केस के अंदर में स्टॉक को पनिश भी किया जा सकता है because ये ग्रोथ स्टॉक है। बहुत सारी IT companies हमने देखी काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ दिखा रही थी पिछले दो साल के अंदर में, लेकिन अब उसको बीट करना शुरू कर दिया गया है। तो ऐसे केस के अंदर में मार्केट भी थोड़ा जो है वोलेटाइल हो गया है, मार्केट स्लो होगा तो ऐसी ग्रोथ कंपनीज भी बहुत नीचे से आएगी। सबसे बड़ा एग्जाम्पल जो है इंडिया मार्ट का दूंगा, जो कि नौ हज़ार के ऊपर पहुंच गया था, लेकिन अभी वो शेयर जो है छः हज़ार के नीचे चल रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए ग्रोथ जब उसके अंदर में आ तो रही है, मार्केट भी ऊपर जाना चाहिए और ऐसे केस के अंदर में वो कैनस्लिम के लिए बहुत अच्छा स्टॉक हो जाता है। Uh, if I talk about Nerolac, तो वो भी कैनस्लिम के लिए बहुत अच्छा स्टॉक हो जाता है। तो हम देखेंगे कि, uh, जब मार्केट फास्ट मूव कर रहा है उसके साथ में ग्रोथ स्टॉक भी जो है फास्ट मूव करेगा, समय से पहले जो है उसको अपने पोर्टफोलियो में रखना है। तो देखते हैं हर एक चीज़ की अंडरस्टैंडिंग लेंगे। तो सबसे पहले हमने देखा था कि हर एक जो वर्ड है इसका कोई ना कोई मीनिंग है इसके अंदर में। तो let's start with number one word, that is C. C का मतलब होता है तात्कालीन, जो अभी वाली उसकी अर्निंग्स है, अभी वाले क्वार्टर की उसकी अर्निंग सेम, सेम क्वार्टर में हमको देखना है पिछले साल क्या उसकी अर्निंग ट्वेंटी परसेंट या उससे ज़्यादा बढ़ी है। जितनी ज़्यादा अर्निंग बढ़ेगी उतना अच्छा। यानी कि सबसे पहली बात, क्या ये घोड़ा अभी तेज़ दौड़ रहा है कि नहीं दौड़ रहा है, ठीक है। अब सेकंड देखना है कि इसकी जो एनुअल अर्निंग्स है पिछले तीन से पाँच साल की, वो भी बीस परसेंट से ज़्यादा बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है। यानी कि ये घोड़ा जो है पिछले तीन से पाँच साल से you know लगातार जो है दौड़ते आ रहा है कि नहीं आ रहा है और उसकी स्पीड कैसी है। तो देखिए पूरी तरह से इसमें बुल बनना है हम लोगों को, एकदम यूनिडायरेक्शनल हमको यहाँ पर चलना है। पहले तो देखना है कि अभी की strategy, अभी का क्वार्टरली जिसको उसका रिजल्ट आया है वो बहुत ज़बरदस्त होना चाहिए, पिछले साल के सेम क्वार्टर से बीस प्रतिशत से ज़्यादा की वृद्धि होनी चाहिए। इसके साथ ही साथ उसके अंदर में एनुअल अर्निंग्स भी हर साल ट्वेंटी परसेंट से बढ़नी चाहिए।
अब इसके अंदर में कोई एक्स फैक्टर होना चाहिए, ऐसा फैक्टर होना चाहिए कि बॉस इसमें हमेशा कोई ना कोई न्यूज़ फ्लो आता रहे, एक्साइटमेंट बना रहे। तो इसके लिए कोई कंपनी न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है, मैनेजमेंट पॉजिटिव न्यूज़ यानी कि पॉजिटिव वाइब्स होनी चाहिए और इसके चलते एक्साइटमेंट तैयार होता है, वो रिटर्न्स आपको बहुत ही ज़बरदस्त देता है। एग्जाम्पल के तौर पे we talk about the mobile companies like Apple, तो वो कोई ना कोई प्रोडक्ट अपना लॉन्च करता है, साल में एक बार दो बार अपना प्रोडक्ट जरूर लॉन्च करता है और उसकी वजह से एक्साइटमेंट बढ़ जाता है और बहुत ही शानदार रिटर्न्स वो हमको देकर जाता है। फोर्थ फैक्टर की बात करते हैं, वो करते हैं स्केयर सप्लाई, यानी कि इसकी सप्लाई बहुत ही लिमिटेड होनी चाहिए। अगर टाटा एलेक्स की बात हम लोग करें तो देखिए उसका शेयर प्राइस कहाँ से कहाँ पहुँच गया, ठीक है। तो वो शेयर प्राइस जो है दो तीन साल पहले आप देखेंगे कि सोलह सौ अठारह सौ की रेंज में हुआ करता था और अभी कोरोना में तो वो हज़ार रुपये के करीब करीब पहुंच गया था। आज वो शेयर आठ हज़ार रुपये के करीब मिल रहा है। तो इसका मतलब सप्लाई बहुत ही लिमिटेड है, उसको लोग बेचने के लिए रेडी नहीं है, ठीक है, बेचने के लिए रेडी नहीं है। और आप देखेंगे इसकी वजह से मार्केट के अंदर में और ज़्यादा एक्साइटमेंट जो है शुरू हो जाता है। Then ये बहुत पॉइंट मुझे इंपॉर्टेंट लगता है, the number five point, number five point is in relation to the leader और द लगार्ड। देखिए हर एक सेक्टर के अंदर में कोई ना कोई लीडर होता है। बैंकिंग का सबसे बड़ा लीडर कौन है? बैंकिंग का, इंडियन बैंकिंग का सबसे बड़ा लीडर कौन है? मुझे कमेंट में नीचे बताइए, ठीक है। तो I hope आपने सही गैस किया होगा, कमेंट में भी लिख दिया होगा। सो, अगर उस सेक्टर में फ्लो आ रहा है, डिमांड आ रही है उस सेक्टर के अंदर में, तो सबसे पहले कौन भागेगा? सबसे पहले उसका लीडर भागेगा। याद कीजिए पिछले कुछ महीनों से, छः महीनों से हम देखते हैं कि रियलिटी सेक्टर के अंदर में बहुत बढ़िया बुल रन चल रहा है। कौन सबसे आगे बढ़ा? डीएलएफ सबसे आगे बढ़ा। क्यों बढ़ा? क्योंकि वो सेक्टर का लीडर है। तो सेक्टर का लीडर हमेशा भागता है। गोदरेज प्रॉपर्टीज भी आप देखेंगे सेक्टर का लीडर हमेशा भागता है। तो सेक्टर में लगाड़ वाला को आपको नहीं लेने का है, लीडर को देने का है, जो कि पीछे धीरे धीरे चल रहा है, जिसकी चाल बहुत ही धीमी है, उसको आपको नहीं पकड़ना है, बल्कि इसको पकड़ना है जिसकी चाल जो है तेज है, वो सेक्टर के अंदर में बहुत अच्छा काम कर रहा है। अब यहाँ पे आरएसआई वगैरह की बात की गई है, तो इस वीडियो को जो है थोड़ा सिंपल रखने के लिए मैं आरएसआई को बिल्कुल भी डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। Then उसके बाद में कैंसिल में छठा वाला पॉइंट आता है, वो आता है आई। आई यानी कि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का सपोर्ट कैसा है, प्राइवेट इक्विटीज का सपोर्ट कैसा है। अगर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का, प्राइवेट इक्विटीज का इसको सपोर्ट है, तो उस केस के अंदर में एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि इसमें बड़ा पैसा लगा हुआ है। अगर इसमें बड़ा पैसा लगा हुआ है तो that means ये स्टॉक जो है आगे बढ़ेगा, ये बहुत जल्दी जो है बेचा नहीं जाएगा। लेकिन यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको ये ध्यान रखनी है कि इसमें दो से तीन ही इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होने चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं होने चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स रहेंगे तो ऐसे केस में निगेटिव खबरों के चलते जो है बहुत ही बास्केट सेलिंग आती है और शेयर प्राइस का जो गिरावट रहता है वो भी बहुत ही फास्ट रहता है। तो ये आपको पिक करना है उस समय जब बहुत ही कम इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का इसके ऊपर में ध्यान है। अब जैसे मैंने एक कंपनी देखा था जिसका नाम था एम ओ एल, यानी कि मेक मनी ऑर्गेनिक्स, उसमें बहुत ही लिमिटेड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स थे। इवन टीवी टुडे की बात करेंगे तो उसमें भी बहुत ही लिमिटेड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स थे। लेकिन हमने देखा कि जिस तरह से अबेकस वालों ने और दूसरे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने उसके अंदर में पैसा डाला तो ये स्टॉक और ही भी बढ़ गया। तो यहाँ पर कैच क्या है? यहाँ पर कैच ये है कि आपको लिमिटेड जब इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हो उस समय उस स्टॉक को पकड़ना है, यानी कि उसकी रियल फेस पर, यानी कि उसके बस चढ़ने को तैयार है स्टॉक, वहीं से आपको इसको पकड़ना है, ठीक है। एंड उसके बाद में सबसे बड़ा factor is the M factor. M factor मतलब मार्केट फैक्टर। मार्केट बढ़ रहा है तो क्या आपका ये शेयर बढ़ रहा है? अगर आपका ये शेयर बढ़ रहा है तो आप सही जगह पर है बाबू, ठीक है। अगर आपका ये शेयर बढ़ रहा है तो आप सही जगह पर है। मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो इस शेयर ने भी अच्छा परफॉर्म करना चाहिए। खैर, ये स्टॉक्स आइडेंटिफाई करना जो है मुश्किल होता है, इसीलिए आप smallcase को प्रेफर कर सकते हैं। और सेम strategy जो है इन्होंने यहाँ पर फॉलो की है। आप देख सकते हैं future expectation regarding growth has also been taken into account. ये जो smallcase है जिसको मैं बहुत पसंद करता हूँ। Additionally only stocks that have showing the strong uptrend price movement and has perform better than 75% of all stocks over 1 year are included. यानी कि वो सभी स्टॉक्स जो पिछले एक साल के अंदर में 75% ऑफ पूरे मार्केट से ज़्यादा रिटर्न्स दे रहे हैं उनको यहाँ पर शामिल किया जाता है, यानी कि हाई ग्रोथ स्टॉक्स को इसके अंदर में शामिल किया जाता है। And it becomes really very, uh, difficult for the retail investors to manage find those stocks. इसीलिए जो है एक बहुत ही अच्छा आपको यहाँ पर, uh, एक ऑप्शन मिल जाता है smallcase के ज़रिए। खैर, आप इसके अंदर में स्टार्ट सब्सक्रिप्शन करेंगे तो आपको शेयर्स की लिस्ट एंड उसके वेट्स वगैरह भी पता चले जाएंगे। And, uh, I think it's the best bet to start with this and to know the stocks, and you can study after knowing those stocks also. ठीक है, सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के और वीडियोस के साथ में मैं आते रहूँगा। तब तक के लिए thank you so much.